Hello friends, welcome back my YouTube channel. आपने pregnancy conceive कर ली है तो आपको एक चेंज आपके शरीर में सबसे पहले जो दिखेगा वो है निप्पल का कलर चेंज होना। जैसे ही आप pregnancy conceive करते हैं, आपके जो ब्रेस्ट हैं उनमें हेवीपन आ जाता है और कुछ चुभन सी आपको लग सकती है। साथ ही जैसे जैसे आपकी pregnancy बढ़ती है उसमें कोलेस्ट्रॉम का रिसाव भी होने लगता है। इसके साथ ही जो pregnancy के दौरान निप्पल का कलर है वो डार्क और लाइट होता है, तो इसका symptoms किसके साथ जोड़ा गया है और साथ ही इसका साइंटिफिक रीज़न क्या है, इसमें कितनी सच्चाई है हम यहाँ जानेंगे। और कुछ मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूँगी और साथ ही हम ओल्ड व्यूज़ की भी बात करेंगे कि उनका क्या कहना रहता है। pregnancy के दौरान शरीर में harmonal badlav के साथ साथ जो निप्पल और ब्रेस्ट का आकार बढ़ता है उसके बारे में, तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। har mahila के harmonal change अलग अलग होते हैं। किसी को pregnancy के 26 से सप्ताह में जो ब्रेस्ट है वो भारी लगने लगते हैं और निप्पल का कलर धीरे धीरे उनका चेंज होता है। और इसी के साथ कुछ mahilaon में 12 सप्ताह में ही उनके निप्पल का कलर थोड़ा उनको हल्का डार्क लग सकता है। साथ ही धीरे धीरे जैसे जैसे आपके pregnancy का समय नज़दीक आएगा, pregnancy का जो टाइम है वो बढ़ेगा, आपके निप्पल डार्क होने लगते हैं। तो अब यहाँ पर ऐसा क्यों होता है? साइंटिफिक रीज़न ये है इसका कि pregnancy हार्मोन के कारण शरीर में ज़्यादा मेलेनिन बनने लगता है, शरीर में पिगमेंट होता है, ज़्यादा मेलेनिन से स्किन डार्क होने लगती है। स्किन के वो हिस्से जिन पर पहले से ही ज़्यादा पिगमेंट होता है, जैसे निप्पल का कलर, आप नाभि लाइन देखेंगे pregnancy के समय तो जो नाभि बटन रहता है वहाँ पर भी जो निगरा लाइन बनती है लाइन, उसमें भी आप ब्लैक और डार्क लाइन देख सकते हैं। तो यहाँ पर पहले से ही पिगमेंट की मात्रा काफ़ी ज़्यादा रहती है, मेलेनिन ज़्यादा रहता है और कुछ mahilaon में मेलेनिन ज़्यादा बनता है तो उनका निप्पल का कलर और जो नाभि लाइन का कलर है वो उनको डार्क लग सकता है। इसके साथ ही कुछ चेहरे आप देखेंगे किसी किसी का चेहरा थोड़ा ब्लैक दिखाई देने लगता है या जो पैर हाथ की स्किन है वो काफ़ी थोड़ी डार्क ब्लैक दिखने लगती है, तो उनके शरीर में मेलेनिन की मात्रा ज़्यादा रहती है, इसलिए दिखता है। अब कुछ mahilaon में जो मेलेनिन की मात्रा है वो कम रहती है तो उनको मीडियम लाइट दिखेगा और किसी का निप्पल निप जो रहता है वो आपको लाइट भी दिख सकता है, मीडियम भी दिख सकता है, तो उनके शरीर में मेलेनिन जो पिगमेंट रहता है उसकी मात्रा कम है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि ज़्यादा है तो उनको कुछ परेशानी है या कुछ प्रॉब्लम है जिससे कम है या कम कुछ प्रॉब्लम है, ये सेम है, नॉर्मल है। अगर ज़्यादा भी रहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको pregnancy के अंदर, और अगर कम बनता है तो इसमें भी कोई सी परेशानी नहीं है। अब जो ओल्ड व्यूज़ हैं उनका मानना रहता है कि अगर आपका ब्रेस्ट का आकार भारी है हो गया है, मजबूत हो गया है और कोलेस्ट्रॉम का इस जो स्राव है, रिसाव है, फोर्थ मंथ के बाद आपको हल्का लग सकता है तो आप baby boy को कंसीव करने वाले हैं। और अगर स्त्री का दाहिना वाला जो ब्रेस्ट रहता है उसमें कोलेस्ट्रॉम का रिसाव होता है, तो ये लक्षण बेबी बॉय से है। तो दादी नानी के हिसाब से देखा जाए तो कुछ महिलाओं में माना गया है कि दाहिना वाला जो रहता है उसमें से रिसाव होता है कोलेस्ट्रॉम का, तो बेबी बॉय होता है। अगर बायां भारी है और बायां मजबूत है और उसमें से आपको निप्पल का कलर चेंज लगता है तो ये बेबी गर्ल से है। ऐसा कुछ भी नहीं है। साइंटिफिक रीजन से शरीर में पिगमेंट की मात्रा जैसे मैंने आपको बताई, अगर दायां या बायां होता है तो इसका बेबी गर्ल और बेबी बॉय से कोई कनेक्शन नहीं है। दादी नानी के हिसाब से देखें तो उनका यही कहना है कि अगर दायां वाला भारी मजबूत रहता है और उसमें हल्के हल्के ऐसे दाने रहते हैं और डार्क हो जाता है तो बेबी बॉय से कनेक्शन है इसका। तो फ्रेंड यहाँ पर इतनी इन्फॉर्मेशन थी, इसलिए आपको पूरा क्लियर हो गया है कि इसका बेबी गर्ल और बेबी बॉय से कोई कनेक्शन नहीं है। ये तो खुद एक माँ pregnancy conceive करती है तो उसको ऐसा अनुभव होता है, ऐसा अनुमान लगाते हैं कि ऐसा हो सकता है। ये वीडियो बस छोटी सी थी आपकी जानकारी के लिए। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक ज़रूर कीजिए। कुछ आपके क्वेश्चन हैं तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं और किसी टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो बताइए। आप pregnancy को अच्छे से इंजॉय कीजिए, लड़का हो या लड़की, आप उसे भरपूर मात्रा में प्यार दीजिए। और ये वीडियो कोई जेंडर प्रेडिक्शन का कोई बढ़ावा नहीं करती है। वीडियो एक इन्फॉर्मेशन के लिए थी कि बेबी बॉय और बेबी गर्ल से जो निप्पल का कलर चेंज होता है, निप्पल का आकार बदलता है। इसके साथ ही अगर आपके निप्पल में कोलेस्ट्रॉम का रिसाव बहुत अधिक होता है, दर्द होता है, चुभन होता है तो आप डॉक्टर को दिखाइए। हल्का दर्द और हल्का सा रिसाव काफ़ी नॉर्मल है pregnancy के दौरान। तो आप pregnancy को एंजॉय कीजिए, खुश रहिए, हैप्पी रहिए। Thanks watching for this video.